जब का रहस्य स्री राम लाल जी पहड़ा लोगों को जब सब्द से सहसा माला का समरण होता है उनकी मन में या जमा हुआ है कि इस्ट देव का नाम या मंत्र जब केवल माला लेकर उचारन करते हुए बैठ कर निशित संख्या पूरी कर लेना है इस रीती से आजकल इस भारत भूमी में करोडों की संख्या में जब हो रहे हैं प्राचीन साहित भी इसका समर्थन करता है अमुक मंत्र या नाम जब से अमुक लाब होता है बहुत सारे वाक्य सास्त्रों में कहे गए हैं यद पी इन वाक्यों पर संदेह करना अनुचित है तथा पी इन पर विचार करना सर्वता वांच नहीं है जब के संबंध में सूत्रकार कहता है जिन इस्ट देव के नाम का या मंत्र का जब किया जाए उसके आसे, हेतु या प्रयोजन का भी विचार किया जाए माला लेकर मंत्र का या नाम का निशित संख्या में उच्चारन करना एकांगी जब है संभव है इस विधी से कालांतर में चित एकाग्र होकर विचार मगन होने लगे इस प्रकार निर्मल विचार से चित का सुद्ध होना सहज है सुद्ध चित में इश्ट देव का ध्यान सुगम हो जाता है ध्यान द्वारा इश्ट देव की क्रिपा पाना संभव है यदि जब करते समय अर्थ की यानि हेतू, आसे, प्रयोजन की भावना नहीं रही तो बहुत दीर से फल होता है इस भावना पर चित्त को जमाना ही यथार्थ ढंग है यह सात्विक कार है और सत्व गुण प्रधान वृति वाले ही कर सकते हैं अधिकांस मनुष्य, रजोगुण और तमोगुण से व्याप्त हैं, अता उनका किया हुआ जब यथार्थ फल नहीं देता युग के प्रभाव से मनुष्यों का काम अनधिकार चेश्टा की कोटी का हो रहा है इसी से जब करने के उपरांत भी मन को सांती नहीं मिलती आचारियों ने जब की तीन विधियां बताई हैं, जब बुद्धी से अक्षर, स्रेणी और स्वर, युक्त, पद का उचारन करके अर्थ के भावना रखी जाती है तब मानस जब कहलाता है जब जीवा, ओस्टो को किंचित चलाकर, मन में इष्ट देव का ध्यान रखकर किंचित स्रवन योग्य उचारन होता है तब उपांसु जब कहलाता है और जब वैखरी वाच से उचारन किया जाता है तब वो वाचिक जब कहलाता है इस तरह वाचिक से उपांसु और उपांसु से मानसिक जब अधिक स्रेष्ट बताया गया है यह परंपरागत रूड़ी है इसमें अधिकांस जनता फसी होई है संसार ही भेडिया धसान का काम करता है बहिरंग वालों का अनुकरन प्रिय होना सहज है इसलिए अधिकांस जनता मर्मानी करने लग जाती है उनको विचार करना कठीन जान पड़ता है यहाँ नवीन धंग से जब पर विचार किया जाता है जब सब्द का विचलिशन करने से जब से जन्म जात और पउसे पालन करना प्रतीत होता है अता जब का हेत्व अपनी जन्म जात वस्तू का पालन करना है सरीर निर्मान में जठरागनी, वीर्यागनी और चेतना का आरंभ हुआ है मैं यग्य के यानि जीवन के रितो के अणुसार काम करने वाले पूर्व ही रखे हुए यानि इस्थित अगनी देव की स्तुती या पूजा करता हूँ वह आवशक सामगरी यानि आहूती डालने वाला और रत्न यानि स्रेश्ट वस्तु धारन करने वालों में सर्वुत क्रस्ट हैं हमारे सरीर में अगनी देव तीन रूपों में पूर्वेही इस्थित हैं आयुर्वेदा अनुसार खान पान को सुध रख कर जठरागनी का सैयम नियम या ब्रमचरे से वीर्यागनी का और ईश्वर अरचना से ध्यान या स्वअध्याय से ग्यानागनी का संरक्षन करना चाहिए इनका यतुचित संरक्षन करना ही जब का ठीक ढंग होगा जब में निरंतर स्मरन करते रहना आवशक है और भावना के प्रतिकूल कामों को सर्वता छोड़ देना यदि बालकों को कुछ वस्तु जैसे पुस्तक, कलम, पट्टी, कौपी, कुर्ता, चप्पलादी लाने का वचन दी दे तो वे उस्तु का निरंतर स्मरन करते और माता-पिता को तंग किया करते हैं उनको तो उस्तु की लौ लग जाती है मानो वे उस्तु का जब करते हैं यदि पिया निकरष्ट जब है तधापी – विधि ठीक है इसी लौ से हमको अपनी पूर्व इस्थित तीनों अग्णियों का संरक्षन करने में सचेत रहना चाहिए इस अग्णियों के सिवा सरीर रचना में पंच महाभूत तत्व भी उपस्थित रहते हैं प्रतेक तत्व अपने गुण का अधिस्ठान है प्रत्वी में छामा, जल में नम्रता, सीतलता, अग्णी में सुधता, वायों में अनासक्ती, गती सीलता और आकास में निरलेपता है ये सब हमारे सरीर के साथ ही उत्पन्न हुए हैं नहीं, इनका मिस्रण ही हमारा सरीर है अता इन गुणों का विकास करना आवश्चक है विसियों में फसकर इन गुणों को दबा देना ही दुखु और व्याधियों का कारण हो जाता है इनका संतुलन रखने से मनुष्य का मन इस्थिर होकर काम करता है इन्ही तत्वों से ग्यानेंद्रियों और कर्मेंद्रियों का आवेरभा हुआ है इन तत्वों का संतुलन रखने से इंद्रिया सयमित रहती है इंद्रियों के सयम से मन में प्रसन्नता आती है प्रसन्नता से सब दुखों का नास हो जाता है क्योंकि प्रसन्य चित से बुद्धी इस्थिर होती है और मनुष्य सुखी होता है जप में अर्थ की भावना से हीन मनुष्य का मन असांत रहता है असांत कभी सुखी नहीं हो सकता तीनों अग्नियों का संरक्षन करके पंच तत्वों का संतुलन रखकर जीवन निर्वाह आ जो निरंतर करने का है